सो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि हम इसके पहले वाले वीडियो में खनिज, अयस्क और उसके बाद में धातुओं के निष्कर्षण को पढ़ चुके हैं, आज हम पढ़ेंगे अयस्कों का समृद्धीकरण को, विद्युत अपघटनी अपचयन को, धातुओं के परिष्करण को। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं अयस्कों का समृद्धीकरण होता क्या है। दोस्तों, अयस्क से अनावश्यक पदार्थ अर्थात गैंग का पृथक्करण करना समृद्धीकरण या फिर अयस्क का सांद्रण कहलाता है। अयस्क से गैंग को हटाने के लिए जिन प्रक्रियाओं का उपयोग होता है वे अयस्क तथा गैंग के भौतिक व रासायनिक गुणों पर आधारित होते हैं। दोस्तों, अशुद्धियों के प्रकृति के आधार पर अयस्कों का सांद्रण अनेक प्रकार से किया जाता है। जैसे हम सबसे पहले सक्रियता श्रेणी के नीचे आने वाली धातुओं का निष्कर्षण करते हैं। दोस्तों, हमें पता है कि ये धातुएं बहुत ही कम अपक्रियाशील होती हैं और इन धातुओं में ऑक्साइडों को केवल गर्म करने से ही धातु प्राप्त हो जाता है। इसको हमने इसके पहले वाले वीडियो के अंतिम छोर पर बताया था। अब दोस्तों, यहाँ पर हम एक उदाहरण लेते हैं और इसको समझते हैं। दोस्तों, cinnabar H G S cinnabar mercury का एक अयस्क है। जब इसे वायु में गर्म करते हैं तो यह सबसे पहले मर्क्यूरिक ऑक्साइड एच जी ओ में परिवर्तित होता है, बाद में मरकरी धातु में परिवर्तित हो जाता है। तो दोस्तों, अगर हम सिनेबार एच जी एस को ऑक्सीजन की उपस्थिति में तापन कराएं तो यह सबसे पहले यहाँ पर ये मर्क्यूरिक ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है और जब इसी मर्क्यूरिक ऑक्साइड को गर्म करते हैं तो हमें मरकरी धातु प्राप्त हो जाता है। तो दोस्तों, ये हो गया सक्रियता श्रेणी के नीचे आने वाली धातुओं का निष्कर्षण। अब हम बात करेंगे सक्रियता श्रेणी के मध्य में स्थित धातुओं के निष्कर्षण के बारे में। दोस्तों, प्रकृति में ये धातुएं प्रायः सल्फाइड या कार्बोनेट के रूप में पाई जाती हैं। सल्फाइड या कार्बोनेट की तुलना में धातु को उसके ऑक्साइड के रूप में प्राप्त करना अधिक सरल होता है। तो दोस्तों, सल्फाइड को भर्जन द्वारा ऑक्साइड में बदलते हैं और कार्बोनेट को निस्तापन के द्वारा ऑक्साइड में परिवर्तित करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम सल्फाइड अयस्क का भर्जन करते हैं। कैसे भर्जन किया जाएगा इसके बारे में हम समझते हैं। दोस्तों, सल्फाइड अयस्क को वायु की उपस्थिति में इस प्रकार हम गर्म करते हैं कि वो गले ना तो वो ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। इस प्रक्रिया को भर्जन कहते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर जब हम जेड एन एस को ऑक्सीजन की उपस्थिति में भर्जन कराते हैं तो हमें जिंक ऑक्साइड और उसके बाद में एस ओ टू गैस बाहर निकल जाता है। तो इस प्रकार से भर्जन होता है। और उसके बाद में अब हम बात करेंगे निस्तापन के बारे में, जिसमें हम निस्तापन करेंगे कार्बोनेट का। दोस्तों, वायु की अनुपस्थिति में सांद्रित अयस्क को उसके गलनांक से नीचे परंतु उच्च ताप पर गर्म करके ऑक्साइड में परिवर्तित करने की प्रक्रिया निस्तापन कहलाती है।
जैसे उदाहरण के तौर पर जब हम Z N C O three को निस्तापित करते हैं तो ये जेड एन ओ अर्थात जिंक ऑक्साइड और उसके बाद में कार्बन डाइऑक्साइड गैस में टूट जाता है। तो दोस्तों ये हो गया निस्तापन। अब हम बात करेंगे अयस्क ऑक्साइड के अपचयन के बारे में। दोस्तों यह धातु ऑक्साइड अयस्क से धातु में परिवर्तन की प्रक्रिया है। दोस्तों यह प्रक्रिया ऑक्साइड को गर्म करके की जाती है। जैसे उदाहरण के तौर पर अगर हम बात करें तो जब हम जेड एन ओ अर्थात जिंक ऑक्साइड को कार्बन के साथ क्रिया कराते हैं तो ये हमें प्राप्त होता है यहाँ पर जिंक और उसके बाद में कार्बन मोनोऑक्साइड गैस बाहर निकल जाता है। अब दोस्तों कभी-कभी विस्थापन अपक्रियाओं को धातु ऑक्साइड के अपचयन में प्रयोग किया जाता है। उच्च अपक्रियाशील धातुएं जैसे सोडियम, कैल्शियम, एल्युमिनियम इत्यादि का प्रयोग अपचायक के रूप में होता है, क्योंकि ये निम्न अपक्रियाशील वाली धातुओं को उनके यौगिक में विस्थापित कर देती हैं। जैसे अगर हम यहाँ पर उदाहरण की बात करें तो जब हम मैग्नीज डाइऑक्साइड की एल्युमिनियम के साथ क्रिया कराते हैं तो यह एम एन, उसके बाद में एल टू ओ थ्री और उसके बाद में ऊष्मा के रूप में ये परिवर्तित हो जाती हैं। दोस्तों ये विस्थापन अपक्रियाएँ उच्च ऊष्माक्षेपी होती हैं, अतः उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा जो यहाँ पर होती है वो बहुत ही उच्च होती है, जो धातुओं की द्रवित अवस्था में उत्पन्न होती हैं। तो दोस्तों ये हो गया सक्रियता श्रेणी के नीचे आने वाली धातुओं का निष्कर्षण। अब हम बात करेंगे सक्रियता श्रेणी से सबसे ऊपर आने वाली धातुओं का निष्कर्षण के बारे में। दोस्तों ये धात्विक यौगिक कार्बन या अन्य अपचायकों से अधिक बंधुता के कारण अपचयित नहीं किए जा सकते, अतः वैद्युत अपघटनी अपचयन प्रयोग इन धातुओं के लिए होता है। अब दोस्तों यहाँ पर वैद्युत अपघटनी अपचयन के बारे में हम पढ़ते हैं। दोस्तों इन धातुओं के लवण जैसे क्लोराइडों को द्रवित रूप में वैद्युत अपघटित जब हम करते हैं तो धातु कैथोड पर निक्षेपित हो जाती है और उसके बाद में क्लोराइड एनोड पर मुक्त हो जाती है। जैसे अगर हम यहाँ पर उदाहरण की बात करें तो जो सोडियम होता है तो सोडियम के साथ क्या होता है, यहाँ पर अपचयन हो जाता है और जो क्लोरीन होता है उसके साथ हो जाता है ऑक्सीकरण। तो दोस्तों ये हो गया विद्युत अपघटनी अपचयन। तो दोस्तों आज का वीडियो बस यहीं तक। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और दोस्तों यदि आप नए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर प्रेस कर लीजिए बेल आइकन को, जिससे आपको नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो दोस्तों बस यहीं पर दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।